नमस्कार साथियों। साथियों, अभी हाल ही के कुछ समय के अंदर भूकंप की जो गतिविधियां हैं पूरे विश्व के अंदर बहुत ज्यादा देखने को मिल रही हैं और इससे बहुत ज्यादा मात्रा में जान और माल की हानि भी हुई है। तो आज हम जरा समझेंगे कि वो क्या कारण है जिन कारणों से भूकंप यहाँ पे आते हैं। अगर मैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना की बात करूं तो हमारी पृथ्वी है साथियों, वो बहुत सारी परतों से मिलकर बनी है, जिसमें पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को भूपटल कहते हैं, यानी कि क्रस्ट कहा जाता है। और ये जो क्रस्ट वाली परत होती है ये एक प्रवार वाली परत यानी कि मेंटल वाली परत पर तैरती रहती है। तो हम जब बात करेंगे हमारी पृथ्वी पर, तो हमारी पृथ्वी पर साथियों पाए जाने वाली जो ऊपरी परत है जिसे हम भूपटल या क्रस्ट कहते हैं, इसे बहुत सारी छोटी-छोटी और बड़ी-बड़ी प्लेटों में तोड़ा गया है, जिन्हें हम यहाँ पे महाद्वीपीय प्लेटें या कॉन्टिनेंटल प्लेटों के नाम से जानते हैं। अब आपको जब बता दूं तो हमारी पृथ्वी के अंदर जो निकलने वाला मैग्मा है ये लगातार इन प्लेटों पर धक्का देता है, जिस कारण से इन प्लेटों में गति होती रहती है। और इसी कारण से साथियों इन प्लेटों में तीन तरह की गति देखने को मिलती है। या तो ये प्लेटें एक दूसरे से दूर जाएंगी, या तो ये प्लेटें एक दूसरे के पास आएंगी, या प्लेटें एक दूसरे से रगड़ेंगी, और इस तरह से हमारी पृथ्वी पर यहाँ पे भूकंपीय घटनाओं का निर्माण होता है। तो वास्तव में देखा जाए तो भूकंप यहाँ पे प्लेटों के मध्य होने वाले घर्षण के द्वारा बनने वाली क्रिया है। जिस क्षेत्र से या जिस बिंदु से भूकंप का निर्माण होता है साथियों, उसे हम भूकंपीय केंद्र बिंदु यानी कि फोकस कहते हैं। और जब वो पृथ्वी पर पहुंचेगी, जब वो भूकंपीय तरंगे पृथ्वी पर पहुंचती है, तो उस बिंदु को साथियों अधिकेंद्र या एपिसेंटर कहा जाता है। और वहीं पर जब भूकंप का केंद्र बिंदु महासागरीय क्षेत्रों में मिले तो वहां से साथियों ऊंची-ऊंची लहरों का निर्माण होता है, जिसे सुनामी कहते हैं। तो ये सुनामी देखा जाए तो एक ऐसे भूकंप के द्वारा बनती है जो महासागरीय क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। अब आपके मन में सवाल ये आएगा कि हमारे विश्व में भूकंपों का देश किसे कहा जाता है? तो साथियों भूकंपों का देश कहा जाता है जापान को। क्यों? जापान यहाँ पे चार-चार प्लेटों की सीमा पर बसा हुआ है और अगर इनमें से किसी एक प्लेट के अंदर भी हलचल हो जाए तो जापान में भूकंप के जो झटके हैं वो महसूस किए जाते हैं। अब आपके मन में सवाल ये आएगा कि भूकंप को मापा कैसे जाता है? तो साथियों भूकंप को मापने के लिए हम यहाँ पे भूकंप तीव्रता मापन यानी कि यहाँ पे रिक्टर स्केल का यूज करते हैं। अगर मैं रिक्टर स्केल की बात करूं तो रिक्टर जो मैग्नीट्यूड है इसमें 1 से लेकर 9 तक की संख्याएं होती है और इसको 1935 में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के अंदर यहाँ पे वैज्ञानिक थे जिनका नाम है चार्ल्स रिक्टर। तो चार्ल्स रिक्टर ने गुटेन्सबर्ग की सहायता से इसका निर्माण किया था और आज विश्व भर के अंदर भूकंप को मापने के लिए इसी स्केल का इस्तेमाल किया जाता है।
इसमें खास बात यह है कि प्रति स्केल पर स्केल अगर आप भूकंप की मापन करेंगे, भूकंप का मेजरमेंट करेंगे, तो इसकी इंटेंसिटी, तीव्रता 10 गुना बढ़ जाती है। वहीं पर प्रति स्केल पर स्केल जो भूकंप की एनर्जी है वो 32 गुना बढ़ जाती है। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत देखिए साथियों यहाँ पे 5 भूकंपीय क्षेत्रों में बटा हुआ है और आप जो लाल लाल कलर का इलाका यहाँ पे मैप में देख पाएंगे वो जो क्षेत्र है साथियों ये भूकंप का सबसे ज्यादा खतरनाक क्षेत्र है, जहां पे सबसे खतरनाक भूकंप आते हैं। आप देख पाएंगे मैप के अंदर कि किस प्रकार से अरुणाचल प्रदेश, असम, हिमाचल प्रदेश, हमारा उत्तरी भारत, गुजरात का जो कच्छ वाला इलाका है, ये सबसे ज्यादा खतरनाक भूकंपीय क्षेत्रों में शामिल है। तो हमारे भारत में सबसे ज्यादा खतरनाक भूकंप यहीं पर आते हैं, क्योंकि देखा जाए तो ये क्षेत्र यहाँ पे सीमा पर बना है, क्योंकि भारत के निर्माण के समय गोंडवाना प्लेट और यूरेशियन प्लेट यहीं पर टकराए थे और यही रीजन है कि इस क्षेत्रों में प्लेटों के टकराने से भूकंप सबसे ज्यादा आते हैं। तो साथियों उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर चीजें पसंद आई हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इसी तरह के और भी शानदार इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए जुड़िए अपने इस प्यारे से परिवार में quick tricks by Sahil sir से।